समर्पे भूजल प्रबंधन में सामुदाईग भागेदारी संखर्ष जल के प्रबंधन के लिए संस्थागत धाचा मदभूत हो, हमारी आदतें बतले संकल आने वाली फीडियों के लिए जल सुरक्षा पिछले कुछ दश्कों से भारत में कुछ राजियों के भूजल स्तर में लगातार कमी आई है हो सकता है एक दिन वो भी आए जब जल बचे ही ना ऐसा ही होगा अगर हम अब भी न संब्ले अगर बारी के से देखोएं तो आपको यह पता चलेगा कि पिछले साल तो पानी इतना नीचे था इस साल और नीचे चला गया थोड़ा ध्यान दोगे तो पता चलेगा कि आपके आँखों के सामने पानी कितना नीचे चला जा रहा है अटल जल यह 2024 तक देश के हर घर तक जल पहुंचाने के संकल्प को सिद्ध करने में एक बड़ा कदम है भारत जैसे देश में पानी का महत्व हम समझते हैं देश ने लगातार प्रगती की है चाहे वो क्रिशी हो उद्योग हो नई सुविधाओं में शहरी करण में इसके साथ ही हम वो देश भी बन गए जो पूरे विश्व में सबसे ज्यादा भूजल इस्तेमाल करता है नतीजा देश के 20 प्रतिशत भाग में पानी की कमी है इसका सीधा असर पड़ता है हमारी खादे सुरक्षा पर महेंगाई पर और जीविका पर पानी की घहराई भूत अंदर चली आ रहे पास्तो फोड़ गड़ा हो रहे है अज तो देख्कत ही देख्कत है यहां रहे है बहुत पानी की समस्य आ जाती गंदा पानी हो जाता है और नल शूख जाते हैं गर्मियों में पहले सो यह देख्लया उंड़ा पोरूंग और खोद लेंगे और खोद लेंगे और खोद खोद तो आकरी आ गया अब क्या करें या जमीन पानी कम पढ़ रहो है हमारा पता पादी केश जीन गड़ा इन सभी के सामने भी एक ही सवाल लगातार कम होता हुआ पानी जो हमारा जलसतर है जिसे हम देशी भासा में चोवा बोल देते हैं तो उसकी जो समस्या है गडी रुडान का हमने यार किया है नफशा आपके गाउं का गाउं में कहां से एंट्री है, कहां पर गाउं का दलाब है, कहां पर गाउं का स्कूल है लेकिन अटल भूजल योजना से चुड़ी इस जागरूपता मीटिंग में सभी का सामना हुआ सच्चाई से लेकिन हम वर सबसे घड़ी इस मश्का सबसे ज्यादा हम औरतों के सामने और है कि उरतों को इसको स스व कBut me बचाने के लिए बात संभव रियास करेंगे और सभी को इसके लिए रेरिक करेंगे इससे आने वाली प्रीडी को भी आम भूजल परदान कर सके रन्यवाद तर्यवाद वर्ल बैंक के सहयोग से अटल भूजल योजना विश्व का सबसे बड़ा भूजल प्रबंधन कारिक्राम देश के सात राज्यों में पानी की कमी से जूज रहे असी जिले 8551 ग्राम पंचायतों के लिए एक उम्मीद अटल भूजल योजना साथ योजना से इन सात राज्यों के भूजल को उपर उठाने में बहुत मज़दी हैं कहने कर तो सात राज्य हैं लेकिन एक प्रगार से ये हिंदुस्तान का 50% हिस्सा है देश का प्रधान मंत्री और देश का जल सक्ति मंत्री दोनों ऐसे इलाके से आ रहे हैं जहां पानी की किल्लत क्या होती हैं जो ज़दब से जानते हैं अटल भूजल योजना के प्रेड़ना स्त्रोत जल से जुड़ी सफल का था हैं महराश्ट्र में हिवड़े बाजार राजस्थान और गुजरात के गाउवासी जो स्वैम आगे बढ़े सिज्जाई के जल प्रबंधन के कुशल तरीके अपनाएं और आज समरिधी की मिसाल हैं अटल भूजल योजना का मकसद पानी की कमी को कम करना भूजल स्तर को बढ़ाना अटल भूजल योजना की सफलता से सीथे जुड़ा है जल जीवन मिशन एक संकल्प हर घर पहुँचे साफ और भरपूर जल जल प्रबंधन में सभी की भागेदारी हो इसके लिए ग्रामेंट समुदाए को ही ट्रेनिंग दी जाती है कि वो खुद पानी की क्वालिटी जल का स्तर नापे और उस पर नज़र रखें अद्रिष्य को द्रिष्य पनाने के लिए ये जरूरी है कि गाउंवाले यूवक नोज़मान बुजुर्ग खुद अपने गाउं के कुएं का अपनी ट्यूवल का भूजल का पानी नापे और देखें कि किस तर पे नीचे जा रहा है जब उनको अपनी समस्य का पता चलेगा तब ही वो उसके समधान का प्रियास करेंगे गाउं गाउं में रेंगेज यानि वर्षा को मापने के यंत्र लगाए जा रहे हैं ताकि वर्षा का हिसाब रखा जा सके जब गाउं वाले खुद उसको नापेंगे कि मेरे गाउं में आज कितनी बारिष हुई, कल कितनी बारिष हुई थी, इस साल कितनी हुई, इस महिने कितनी हुई तो एक सोच पैदा होती है कि मेरे गाउं के अंदर इतनी बारिस होती है तो मैं क्या इसको कंजरू कर सकता है गाउं में पानी के हर स्त्रोथ की जियो टैगे, जलस्तर और वर्षा के आगणों के आधार पे बनता है जल बजट अटल भूजल योजना में हम वाटर बजटिंग करते हैं या जो जल बजट बनाते हैं इस जल बजट के अनुसार हम गाउं में ये देखते हैं कि हमारे पास कितना पानी है जो भूजल कितना है और हम उसका निकाल कितना रहे हैं उन्हें पानी का बजट बनाने की भी ट्रेनिंग दी जा रही है जिससे वो अपने घरेलू बजट के समान अपनी पानी की उपियोगता को बढ़ा और कम कर सकते हैं वाटर बजट मीटिंग के दोरान गाववासी अपने गावं के पानी से जुड़े आकणों की समिक्षा करते हैं और अपने सुझाव देते हैं कि आपके पास पानी तो है सो यूनिट है और निकाल आप छे सो यूनिट रहे हैं इसका मतलओ यह है कि आप छे गुना घाटे में हैं जतना भी जाद़ा जाद़ा हम पानी वाटर लेवल कम निकालेंगे उतना हमारा पानी बचेएगा भूजल कैसे बचाया जाए और कैसे बढ़ाया जाए लोकल एंजियों की मदद से गावासियों के सुझावों और वाटर बजट के आधार पे तैयार और अप्रूफ होता है वाटर सिक्यूरिटी प्लान जितने भी आपके एकडमे स्प्रिंकलर ड्रिप लगेंगे ये आपके गावों के जल सुरक्षा योजना में डाल दिया है क्या आप इससे सहमत है जिले, राज्ये और राश्ट्री इस तर पे वाटर सिक्यूरिटी प्लान वेरिफार यानि सत्यापित किया जाता है आटल भूजल योजना को आर्थिक मदद मिलती है दूसरी सरकारी योजनाओं से भी जैसे महत्मा गांधी नरेगा और प्रधान मंत्री कृषी सिंचाई योजना परंपरागत सिंचाई के तरीकों में पानी की बहुत बरबादी होती है अटल भूजल योजना के तहट किसान सिंचाई के लिए ड्रिप और स्प्रिंकलर अपना रहे है इससे 30-40 प्रतिशत भूजल की बचत हो रहे है इसके साथ साथ किसान अपना रहे हैं मल्चे अटल भूजल योजना किसानों को प्रेडित करती है उन फसलों को छोड़ें जिनमें ज्यादा पानी लगता है ऐसी फसले अपनाएं जिनमें पानी की लागत कम हो करनाटा के कुछ किसानों ने खजूर की खेती अपनाई इस फैसले ने बहुतों को चोका दिया लेकिन आज उनकी उपज और कमाई सभी के लिए एक प्रेड़ना है पॉली हाउस खेती पूरे देश में अपना सिक्का जमा रही है जलवायू नियंतुरित, खाद की, पानी की लागत बहुत कम उत्पादन 5-10 गुणा ज्यादा श्रेश्ट क्वालिटी बहतर दाम महराश्ट्र के बहुत से किसानों ने अटल भूजल योजना और कृशी विभाग के समन्वे के तहत पानी बचाने के लिए पॉली हाउस क्रिशी को अपनाया है कमी पाने वर बाश्पी बावना पासोन उन वारानी पाउस मजे तिने हंगा माथी फिक गयतायता अग्दी उगडे वर ज़र आपनी डवड़ी मिर्ची के लिए तर अग्दी मापक उत्पादन मजे पास ते आठाना पक्षी जासते इतना है पंठेज दोन तितिन पटी मदे मजे पंचु से तिस टन उत्पादन एका एकरा मदेता अनि तेचा मोड़ा सांगले प्रकारज़ता आर्थिक प्राप्ति होते दान में खर्चा जादा लगता है इसलिए अमने धान छोड़के कपास अपनाई है इसमें पानी कम लगता है और इससे दुगनी आमद होती है अठल जल बुज योजने की तरफ से एक टीम आई थी कुछ सुजाव दिये थे फित्ति के बारे में गुजरात में भी किसानों ने ड्रिप इरिगेशन के साथ साथ बड़ी तादाद में अनार की खेती को अपनाया है सर्गवात में तो एरंडा करता था रायडानू पन पाक करता था बाजरू पन भावता था अन्ने गवनी पन पेदा लेता था अना करतो बिल्कुल उसु पाने जुएचे जमके दस्मा भागनू एनी इंदर पाने यूद थाएचे राजस्थान गंगाराम जाट के खेतों में हमेशा सिर्फ सरसों की खेती ही होती थी लेकिन अब इन्होंने अपनाई है टमाटर की खेती पानी की लागती में कम लगती है परसलिवी जल्दी तियार हो जाएजे और बचेत अच्ची हो जाएजे बहुत कम पानी लगता है अटल भूजल योजना के तहट इन्हें मिली तक्नीकी और आर्थिक मदद तयार हुआ ये फार्म पॉन वर्शा का पानी इसमें जमा होता है और खेतों को सीचता है अटल भूजल योजना का एक मुखे मंत्र है सूचना, जानकारी और जागरूपता इसके लिए हर राज्ये ने धोस कदम उठाए है प्रशिक्षन हर स्तर पे हो रहा है ग्राम पंचायद, ब्लॉक, दिले और राज्य स्तर पर प्रशिक्षन हो रहा है और ये एक अब जना अंदोलन बन गया है जिससे की लोग धरा तल पे जल संक्रक्षन के अनेक कारिक्रम कर रहे है जहासी में जल सहेलिया घर-घर जाकर ये समझाती हैं कि पानी की बचत कैसे की जाए मकसद यही कि सूचना और जानकारी की दंजीर में कोई भी कड़ी कमजोर न रह जाए भूजल हमारी सांजी धरोहर है इसे बचाना हमारा करतव्य है ना सिर्फ अपने लिए बलकि भावी पीडियों के लिए अडल भूजल योजना सिर्फ एक योजना नहीं एक आंदोलन है भूजल बचाने के लिए बढ़ाने के लिए अपने के लिए भूजल योजना नहीं एक आंदोल योजना इसी बढ़ाने के लिए झाल भूजल वोजना तर्वावी पार्टियों के लिए